हेलो स्टुदेंट्स वेल्कम बैक इन यह फूर्थ लेक्च्छर आफ लास फिफ एंड इस वीडियो के नहीं हम अक्टिविटी से स्टैट करेंगे एंड इससे पहले हमने डिस्कस किया था अबाट दर माइक्रो कंप्यूटर मिली कंप्यूटर में फ्रेम कंप्यूटर सुप सब्सक्राइब के आपको मैं वीडियो के बाद यानि जब मारा चैप्टर कंप्रीट हो जाएगा जब आप मुझे सेंड करेंगे आपका चेक करने का मैं यह चेक करूँगा कि किस के कि आपके आपके आंसर कितने सही है तैन उसके बाद यह आपको इन सबी के आपको सब्सक्राइब क्यों यूज करते हैं मैं यह पता होना चाहिए डैट वाइट फर्स पॉइंट आता एक्पूरेसी कंप्यूटर कभी आपको गलत रिजल्ट नहीं देता है जो जो भी इंस्ट्रक्शन उसके दो सेट है उसके एकॉर्डेंग कंप्यूटर आपको हमेशा सही की रिजल्ट देता है क्लियर सो एक्पूरेसी स्पीड एक कंप्यूटर के परफॉर्म यूज का कैल्क कैल्कुलेशन स्वेरी क्विक लिए यानि कि कितने भी अम्हाल पर कॉंप्लेक्स कैल्कुलेशन हो उसको काफी इजी तरीके से और काफी जल्दी उसको सॉल्ट कर देत कंप्यूटर कभी भी टायड नहीं होता अगर आप पढ़ रहे हैं तो आप पढ़ते पढ़ते बोर हो जाएंगे लेकिन आप जिस डिवाइस पर अगर आप मोबाइल पर एक वीडियो को देख रहे हैं तो मोबाइल को पर कोई फरकने पढ़ेगा बस उसको प्रॉपर चार इसको प्रॉपर चार्जिंग मिलती रहें थैन हाई स्टोर इसको एक साल के बाद भी बहुत असानी से बहुत इसली रिट्रीव कर सकते हैं यानि कि देख सकते हैं ना नेक्स परफॉर्म डिफ्रेंट टास्ट यानि कि एक बार में एक समय में एक से ज्याज़ा कर सकते हैं सारा काम आप कोश्य काम कर सकते हैं सो सौ इसका मंतलब होता है इसका मीणिııयग और आप शुक्रीव में समझ सकते हैं स्पोझ कर दोसके बाद आप अपना कुछ और भी काम करना हैं कम्प्विटर पर सो अ process is called a versatility now multi tasking it can do multiple things at the same time that's the same thing clear versatility meaning हो गया कि आप computer पर अलग अलग तरीके की कामों को कर सकते है clear and यहां पर है multi tasking का meaning हो गया कि एक समय में एक से ज्यादा काम कर सकते हैं जो मैं आप कुस्वांग वाला example दिया वो यह उसी के लिए multi tasking यानिकि multi task एक साथ एक से ज्यादा काम करना so it is a multi tasking right now versatility का meaning क्या हुआ कि आप एक ही computer system पर पहुँ सारे काम कर सकते हैं आप उस पर game भी खेल सकते हैं पढ़ाई भी कर सकते हैं and music भी सुन सकते हैं यह आप सभी काम एक ही computer पर कर सकते हैं multi tasking का meaning हो गया एक साथ एक टाइम पर एक से ज्यादा काम कर सकते हैं suppose आप MS आप paint के अंदर कोई अपने paint बना रहे हैं and आपने songs भी चला रखे है clear so अब हम आखे चलते हैं now अब यहां पर हमारे instruction computer को नहीं दोगे जब तक computer कुछ भी काम नहीं करेगा आइडल रहेगा आइडल का मतलब आपने on करके छोड़ देगो as it is रहेगा ठीक है तो computer को run करने के लिए हर step पर किस चीज़ की requirement instructions की requirement है and computer अपने decision खुद नहीं ले सकता clear क्योंकि मैं आपको की definition में में भी बता है computer is the instruction based electronic device so instruction based है जैसे आप instruction दो को वह ऐसी काम करेगा नाव अब पढ़ लेते हैं बुक के अंदर भी नहीं है it does not work on its own but it requires set of instructions set of instructions की computer को काम करने के लिए requirement रहती है then next point it needs to be instructed about each and every step it has to perform clear है now last point it cannot take decisions of its on its own so simple है कि अपने decision नहीं ले सकता now इसके बाद आपको यहां पर एक recap corner मिलता है then recap corner पर यह कुछ points है video को push कर सकते screenshot ले सकते हैं यहां पर clear यहां पर मैंने आपको explanation के साथ पूरा chapter भी provide करा दिया है video को push करकर आप चेक कर सकते हैं और इसके बाद ही हमारी कुछ exercises है यहने solve करने की कोशिश करिए गए exercises को अगर हो जाती है that's it's well and good it's very good जो भी सबसे जल्दी solve करके देखा that was that is very good and इसके बाद हमारे पास यह exercise video को push कर दीजेगा आप चेक कर सकते हैं now यह true and false है एक बाद ट्राइ करिए सही answer तो आपको मैते ही दूँगा but आप आप सभी को एक बाद ट्राइ करना कंबल सरी है and just write your answer in the comment box right और you can also send an answer on my contact number that you all have okay now इसका यह question answers है question answers आपको मिल जाएंगे कोशिश करिए chapter को दुबारा से पढ़ने की कोशिश करिए पूरे chapter की pdf आपको मिल जाएगी okay class thank you हमारे chapter complete होता है okay thank you very very much फ्ष्ष्छ